भारत में बहुत सारे राज्यों में से एक है राजिस्थान मैं इस बार ममी और पापा के साथ जैसल मेर गए थी जो की राजिस्थान में है लालकी बार साजन मोलो काल जो काल जो लेका साजन कुसा कादा भारत मेर दे पर आवार मारे दे मैंने वहां पहली बार रेद के टीले देखे कैसे बनते हैं ये रेद के टीले त्रेकिस्तान में इतने सारे सांडियूंज होते हैं कि गिनना ही मुश्किल हो जाता है और वो इतने सुन्दर हैं कि उन्हें देखकर तस्वीर बनाने का मन होता है हवा चलने से रेद के टीले तो सरकते ही हैं लेकिन हमारे कान, कपड़े, आँख हर जगा रेद ही रेद गुश जाती है मेरे ख्याल से राजस्थान के लोग इतने रंग बिरंगे कपड़े इसले पहनते हैं क्योंकि राजस्थान में रेद ही रेद भरी रहती है यानि कि एक ही रंग के सारी चीज़ों तो राजस्थान के लोग सोचते होंगे कि चलो हम भी थोड़ा रंग बिरंगा बन जाएं ये पैरों के निशान कैसे बनते होंगे मैंने तो ये सिर्फ समुद्री तटो पर देखा है और यहाँ पे भी देखा था शाम को जब सूरज डूब रहा था मैंने वहाँ पर बहुत सारे ओंट रेट पर बैठे देखे मुझे उन्ट बहुत प्यारे लगते हैं जब मैंने सूरज को डूपते हुए देखा तो चारा तरफ की सारी चीज़े एक काली परच्छाई की जैसी लग रही थी और पूरा आसमा लाल दिख रहा था शाम के समय रेट पर ठंडी लग रही थी मैंने वहाँ एक और चीज़ देखी वहाँ लोग मटका लेके दूर दूर तक पानी लेने जाते हैं हमें तो पानी घर पे नल में मिल जाता है लेकिन इन्हें दूर दूर तक पानी के लेने जाना पड़ता है क्या इनके घर पे नल नहीं होते मैंने सुना वहां का गाना वहां मैंने एक और चीज देखी जो एक बच्चा बजा रहा था दादा जी ने बताया कि उसे खड़ताल कहते हैं कि खड़ताल कैसे बनाई जाती है कितना नया था सब कुछ आपको भी लगा होगा ना गार दुदेली रो पैन रो दुदेली रो जेन रो केसरी नर के दो रजे घंटा प्यातर बना नरे नवल बने सन के दो रजे नर के दो